नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमें उम्मीद है कि आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं most stylish and powerful scooter के बारे में। तो दोस्तों, आज है हमारे पास tvs की tvs ntorq 125 race edition, जो कि bs6 के साथ लॉन्च किया गया है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे कि डुअल टोन की जगह पे थ्री टोन मिलता है, मतलब आपको थ्री कलर के साथ ये बाइक बनाया गया है। काफी अच्छा लगता है देखने में। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये एडिशन आपको कैसा लगा। इसमें आपको पावर भी अच्छा मिलता है और साथ ही साथ bs6 मॉडल है, 2020 मॉडल है, तो इसके बारे में आपको बताने वाले हैं फुल डिटेल में कि bs6 के अपडेट के बाद इसमें आपको प्राइस कितना मिलता है, क्योंकि बी एस फोर मॉडल से ये 8 से दस हजार रुपए महंगा है। तो इसमें आपको क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं bs6 के अपडेट के बाद, इसमें आपको क्या नए फीचर्स मिलते हैं, आपको फुल डिटेल में बताने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपको अपने चैनल बीइंग Technozz में। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी, अगर आपको अपने भाई की मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो या फिर कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बगल में पड़े बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आप आगे आने वीडियो को मिस न कर सकें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके फ्रंट से। तो इसका जो फ्रंट ब्रेक आपको मिलेगा वो आपको मिल जाएगा दो सौ बीस एम एम का डिस्क ब्रेक मिल जाता है, जो कि आप देख सकते हैं काफी अच्छा लगता है देखने में। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलॉय व्हील पे आपको tvs ntorq लिखा हुआ मिल जाता है रेड कलर की लाइनिंग के साथ। इसका जो फ्रंट टायर मिलेगा वो आपको मिल जाएगा अस्सी सौ बारह इंच का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, रेडियल का टायर मिल जाता है जो कि मिलेगा रिमोरा का टायर, जो कि रेसिंग ट्रैक के लिए काफी अच्छा माना जाता है। इसका जो फ्रंट सस्पेंशन मिलेगा वो आपको मिल जाएगा टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, जो कि आपको राइडिंग में काफी अच्छा कंफर्ट दे देता है। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके हेडलैम्प के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो हेडलैम्प मिलता है वो आपको सिग्नेचर टाइप का हेडलैम्प मिल जाता है, जो कि आपको फुल्ली एलईडी मिलता है। यहाँ पे जो आपको डीआरएल मिलता है वो आपको फुल्ली एलईडी डीआरएल मिल जाता है टी शेप में, जो कि काफी अच्छा लगता है देखने में। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ntorq लिखा हुआ मिल जाता है रेस एडिशन के साथ, जो कि रेस एडिशन को अपील करता है। और यहाँ पे आपको स्मार्ट एक्स कनेक्टिविटी सपोर्ट मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा फीचर्स है पूरे स्कूटर का। इसके बारे में हम आपको बाद में बताएंगे। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके लेफ्ट हैंडल बार के बारे में। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा लो एंड हाई बीम का स्विच मिल जाता है, पास स्विच मिल जाता है, इंडिकेटर स्विच मिल जाएगा, हॉर्न स्विच मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं साइड मिरर मिसिंग, अगर आप बाइक को लेंगे तो आपको साइड मिरर कंपनी वाले लगा के दे देते हैं। वहीं अब बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल के बारे में, जो कि इस स्कूटर का सबसे अपीलिंग चीज है। तो देख सकते हैं इसका जो मीटर कंसोल मिलेगा वो आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। इसे आप फोन से कनेक्ट कर सकते हैं। इसका एक एप्लीकेशन आता है tvs ntorq के नाम से, जो कि आप अपने फोन में इंस्टॉल करके इसके मीटर कंसोल को कंट्रोल कर सकते हैं। इसके मीटर कंसोल में आपको हेलमेट रिमाइंडर मिल जाता है, तीन ट्रिप मीटर मिल जाते हैं, क्लॉक मिल जाता है, मतलब इसमें आपको सारे फीचर्स मिल जाते हैं। राइट हैंडल बार पे आपको एक स्पेशल चीज मिलता है जो कि हैजार्ड स्विच है, जो कि बहुत ही अच्छा, काफी अच्छा फीचर्स दिया गया है tvs की तरफ से। अगर आप इस बाइक को फॉगी कंडीशन में चलाते हैं तो आपका जो चारों इंडिकेटर है ना साथ में जलता है, जो कि काफी अच्छा मदद करता है फॉगी कंडीशन में। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके सिटिंग कंफर्ट की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो सीट कंफर्ट मिलता है पिलियन और राइडर दोनों का सेम रखा गया है। और इसका जो सीट मिलता है वो डुअल स्ट्रेचिंग के साथ आता है, जो कि काफी बढ़िया लगता है देखने में। अब बात करें इसके अंडर सीट स्टोरेज की, तो चलिए आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे आप की लगा के सीट और फ्यूल टैंक का जो कैप होता है दोनों आप ओपन कर सकते हैं। आप जैसे ही सीट को ओपन करेंगे यहाँ पे आपको बूट लाइट मिल जाती है, जो कि अंदर रखे हुए चीजों को आराम से आप नाइट में देख सकते हैं इसके बूट लाइट की वजह से। यहाँ पे आपको जो इसका स्टोरेज मिलेगा वो आपको ट्वेंटी लीटर का मिल जाता है। इसमें आप हेलमेट आप आराम से रख सकते हैं और यहाँ पे आपको यूएसबी चार्जर पोर्ट मिल जाता है, जिससे कि आप अपने मोबाइल को भी आराम से चार्ज कर सकते हैं और अपने सीट के नीचे रख सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था इसका सीट। अब बात कर लेते हैं इसके फ्यूल टैंक की। तो इसका जो फ्यूल टैंक का ओपनिंग मिलता है वो एक्सटर्नल मिलता है, जो कि काफी अच्छा दिया गया है, आपको बार बार सीट ओपन नहीं करना पड़ता है। इसका जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलता है वो आपको पांच लीटर का मिलता है, जो कि काफी अच्छा फ्यूल टैंक कैपेसिटी आप मान सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की। तो इसका जो इंजन मिलेगा वो आपको मिल जाएगा 124.79 सीसी का इंजन मिल जाता है, four stroke single cylinder air cooled engine मिल जाता है। इसका जो मैक्स पावर मिलता है वो आपको मिलता है 9.1 बीएचपी का 7500 आरपीएम के साथ। इसका जो मैक्स टॉर्क मिलता है वो आपको मिलता है 10.5 न्यूटन मीटर का 5500 आरपीएम के साथ। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके रियर टायर के बारे में। तो इसका जो रियर टायर मिलता है वो आपको मिलता है 110 18 12 इंच का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। रिमोरा का टायर लगाया गया जो कि काफी अच्छा टायर माना जाता है रेसिंग ट्रैक के लिए। इसका जो रियर ब्रेक मिलेगा वो आपको मिल जाएगा ड्रम ब्रेक, जो मिलेगा 130 एमएम का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। इसका जो रियर सस्पेंशन मिलेगा वो आपको मिल जाएगा गैस फील्ड हाइड्रोलिक टाइप का कॉयल स्प्रिंग शॉक सस्पेंशन मिल जाता है, जो कि आपको राइडिंग में काफी अच्छा कंफर्ट दे देता है। वहीं अब बात कर लेते हैं इसके टेल लाइट के बारे में। तो पीछे आपको देखेंगे तो इसका एलईडी टेल लाइट मिल जाती है, जो कि सिग्नेचर टाइप का एलईडी टेल लाइट मिल जाता है, जो कि रियर से भी देखने में आपको काफी अच्छा रेसिंग लुक दे देता है। इसका जो एग्जॉस्ट मिलता है वो आपको स्पोर्टी एग्जॉस्ट लगाया गया है। इसका जो एग्जॉस्ट का साउंड है वो आपको वीडियो को लास्ट में सुनने को मिल जाएगा। इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुन के आप नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। तो चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके टॉप स्पीड के बारे में। तो इसका जो टॉप स्पीड निकल के आता है वो निकल के आता है 95 किलोमीटर पर आवर का। ये बाइक आपको आराम से टॉप स्पीड दे देती है। अगर आप इस बाइक से ओवर स्पीड जाते हैं ना तो इसका मीटर कंसोल में एक वार्निंग इंडिकेटर है जो कि ब्लिंक करने लगता है, जो कि काफी अच्छा फीचर्स दिया गया आपको इसके मीटर कंसोल में। तो ये जो आप TVS NTORQ race edition देख रहे हैं ना, इसका जो मीटर कंसोल आपको मिलेगा ना वो आपको काफी अच्छे फीचर्स के साथ मिलता है, जो, जो कि आपको राइडिंग के टाइम पे काफी अच्छा हेल्प करने वाला है। और वहीं अब बात कर लेते हैं इसके प्राइस के बारे में। तो चलिए आपको इसका एक्स शोरूम प्राइस बता देते हैं। इसका जो एक्स शोरूम प्राइस निकल के आता है वो निकल के आता है seventy nine thousand ex showroom Varanasi का प्राइस है यूपी का। और वहीं इसका जो कंप्लीट प्राइस पड़ेगा वो आपको पड़ जाएगा ninety one thousand to ninety seven thousand के बीच में इसका TVS Ntorq 125 race edition BS six model का मिल जाता है, जो कि काफी अच्छा इसका प्राइस रखा गया है। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ अपडेट और इसके बदलाव जो कि मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आपको फिर भी कुछ जानना है या फिर कोई क्वेश्चन करना है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हम पूरी कोशिश करते हैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने का। ये स्कूटर आपको कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों हम आपको सुना देते हैं इसके एग्जॉस्ट का साउंड। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज अपनी तरफ से एक लाइक कर दिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बगल में पड़े बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आप आगे वीडियो को मिस न कर सकें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए बाइक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।